COVID-19 की वैसे पिछले देड़ सालों में, सवा सालों में दिन गिनना हम लोगों ने बन कर दिया, लोगों की जिन्दगियां बरबाद हो गई हैं जबरदस तरीके से इस विमारी ने सब की जान, माली, हालत, उनकी परिसिति, उनकी मानसिक सिति पर अटैक किया है बड़े बड़े लोगों जिनके घरों की हमाई चलती थी, अच्छे कासे घरों में रहते थी, उनकी हालत खराब हो गई, उनको अपने जिन्दगी में कड़े दिनने लेने पड़े बहुत सारे शोज बंध हो गए, फिल्म में बंध हो गई, कंप्रीज में लिमिट कर दिया गया, सैलरी सकट कर दिया, लोगों को निकाल दिया गया इंडस्ट्री के बहुत लोगों के साथ ऐसा हुआ, एक स्टार की पत्नी ने, वो स्टार जिनका बेटा सुपरस्टार है, उनकी पत्नी ने ये कहा, कि पिछले दो सालों में हालत खराब हो गई है, सारी सेविंग्स खत्म हो गई हैं, और सारे पैसे खर्च हो गए हैं, और आगे पूरी जिन्दगी पड़ी हुए, मुश्किले जवान है, कौन है ये अक्टर और कौन है उनकी पत्नी जिन्नोंने खुलासा केया, तो ये अक्टर है, राजेश खत्तर, जो ईशान खत्तर के भाई है, ये देखे, ये राजेश खत्तर, ईशान खत्तर के पिता है ये, उनका बेटा वन्राज है तो ये इनकी पत्नी वन्दना है वन्दना ने बताया कि पिछले दो सालों में परिवार की medical treatment से उनकी हालत खस्ता हो गई है क्योंकि अस्पताल में किसी भी सदस्य के लिए पाना उनके लिए किसी बुरिस अपने से कम नहीं पिछले दिनों उनके ससुर यानि राजिश कटर के पिता की कानिधन हुआ था उन्होंने पोस्ट भी किया था तो वन्दना कहती है कि कोई किसी के पास कोई काम नहीं था और इसलिए उन्हें अपनी सेविंग्स का इस्तेमाल करना पड़ा उन्होंने कहा कि कोविट की फर्स्ट वेव में अपने बेटे का ख्याल रखने में वैस थी और पोस्टम के डिप्रेशन से जूज रही थी उन्होंने कहा पिछली बार जब में हॉस्पिटल में थी तो पता नहीं क्या हुआ मुझे जब लॉकडाउन हुआ मे नहीं है जो भी सेविंग्स थी वो हॉस्पिटल के खर्च और दो साल के लॉकडाउन में चले गे उन्होंने कहा बेटा कुछ महीनों के लिए हॉस्पिटल ने भरती था इतने समय में सिर्फ एक विज्यापन में काम किया है वन्ना भी एक्ट्रस है उनके पती और ससुर के ह रिशान खट्र के पिता को एप्रिल के महीने में उन्हें भी कोविड हुआ था उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट किया गया राजेश के अलावा उनके पिता बी कोविड के चपेट में आ गय थे और वंधना कहना है कि लगातार कुछ नोब बिमारियां चल रही है वंधना दूसरी पत्नी है राजेश की पहली पत्नी निलिमा अजीम थी शाहिद कपूर की मा और 1990 बयान भी के आसपास शाहिद राजेश खटर ने इनलों की मुलाकात हुई और शादी हुई ने उस समय तो शाहिद निलिमा अजीम शादी हुई थी शानकटर सुम्रु के हैं 2001-2002 के बाद उनका सेप्रेशन हुआ शाहिद और तब राजेश खटर और वंधना की शादी हुई है फिलाल वंधना ने अपने दिल का हाल खोल कर रखा एक इंटर्वियू के दारान की मुखिस तरह से परेशान है और जिंदगी बितानी उनके लिए मुखाल हो रही क्योंकि कुछ काम नहीं है और अस्पताल और लॉक्डाउन के खर्चे का बोज उनके परिवार पर और उन पर चाया हुआ है